कोर्ट के सामने भी ये बोली प्रश्न रखी कि हमारा लड़का हमारा देवर हम नहीं रहेंगे।
हम कह रहे हैं कि हम तुम्हारे गोड़ गिर रहे हैं, बच्चों का मुँह ताको, दोनों बच्चों को अलग मत करो, चलो नहीं नहीं हमको मत छुओ, जाइए यहाँ से।
आपको एक ऐसी खबर दिखाने जा रहा हूँ जिसको सुनकर, जिसको देखकर आप शायद चौंक जाएंगे। इसको हम काल्पनिक नहीं अकाल्पनिक कह सकते हैं, जिसको हम कल्पना नहीं कर सकते, शायद सोच भी नहीं सकते, ऐसी एक खबर है। पुनर्जन्म में आप अगर विश्वास रखते हैं या नहीं रखते हैं, उस चीज़ के बारे में हम आपको बताएंगे कि जिस परिवार के बीच में चल रहा हूँ, जिस परिवार से मैं बातचीत करूँगा, उस परिवार का एक बच्चा था, तकरीबन उस, उसकी उम्र 18 साल रही होगी और मूर्ति विसर्जन के दौरान उसकी नदी में डूबने के बाद मौत हो जाती है। नदी में डूबने के बाद जब मौत हो जाती है तो अब समझिए कि परिवार में दो भाई थे और एक भाई वो यहीं पर ख- बैठे हैं, एक वो जो भाई थे, अ, आज से तकरीबन 2009 की वो घटना है। अ, मुझे लगता है कि 13 साल पहले की वो घटना है जब वो मूर्ति विसर्जन करने के लिए जाते हैं और नदी में, यही अ, कुछ दूरी पर नदी है जिसमें डूबने के बाद उनकी मौत हो जाती है। और उसके बाद तकरीबन 8 साल बाद फिर इसी घर में एक बच्चा जन्म लेता है और वो बच्चा ये बताता है कि मैं वही हूँ जो इनके भाई थे जिनकी मौत हो चुकी है। वो बच्चा यहाँ पर बैठा हुआ है, मैं उनसे बातचीत करूँगा और सारी चीज़ आपको बताने की कोशिश करूँगा। और ये बच्चा अभी आप समझिए कि तकरीबन इस समय उम्र 4 से 5 साल है, अबोध बच्चा है, लेकिन ये बच्चा सारी चीज़ें बताता है अपने पिछले जन्म के बारे में, पूर्व जन्म के बारे में कि क्या-क्या इनके साथ हुआ था और कैसे कैसे वो घटना हुई है, सारी चीज़ के बारे में ये बच्चा खुद बताएगा। अ, आप उनकी दादी हैं इनकी?
इस जन्म में चाची लगी, उस उस जन्म की चाची नहीं, इस जन्म की दादी है।
अच्छा, इस जन्म की दादी है। चलिए ठीक है, मैं बातचीत के दौरान ही समझने की कोशिश करूँगा। अ, बाबू थोड़ा सा पीछे हो जाओ आप। क्या, क्या नाम है आपका?
अमर।
हाँ?
अमर।
अमर। अच्छा, अ, पिछले जन्म में आपका क्या नाम था?
अमर।
अमर था।
इस जन्म के नाम बताइए।
इस जन्म का नाम बताओ आप।
आरो।
हाँ?
आरो।
आरव।
अपना नाम फिर से रख लिए हैं।
अच्छा, आरव, आप अपना नाम रख लिए इसके बाद। बताइए हमको पिछले जन्म के बारे में कुछ। ये लोग कह रहे हैं कि आप पिछले जन्म में इसी घर में थे, उनके भाई थे आप, और इस समय तो आपके पिताजी हैं वो।
क्या हुआ था?
हम्म?
कौन है?
हम क्या लगते हैं?
कौन है वो?
भैया।
हाँ?
भैया।
भैया लगते हैं। बैठिए आप भाई साहब यहाँ पे। ये आपके भैया हैं? ये तो कहते हैं कि हम आपके पिताजी हैं। हम्म? कैसे भैया इनको आप मानते हैं बताइए? कैसे ये भैया कैसे हुए आपके?
कहे थे।
हैं?
तोहर भैया के हैं?
क्या नाम है इनका?
सूरज।
हम्म?
सूरज।
आपके पिताजी कौन है?
हाँ?
पापा कौन है?
पापा क्या लगते कौन है? पापा का नाम बताओ।
ए,
पापा का नाम बताओ।
ए, सूरज।
नहीं पापा इस उस जन्म के पापा का नाम बताओ जिसे हम क्या हम क्या लगते हैं?
पापा का।
भैया।
आ, पापा का नाम बताओ पापा का नाम बताओ बाप के नाम बताओ।
जब ये भैया लगते हैं तो पापा कैसे हुए? आप इनको कह रहे हैं कि भैया। हम्म?
रेखे।
क्या
रेखे।
क्या बता रहे हैं?
रेखे रेखे।
रेखे। अच्छा, क्या हुआ था आपके साथ पिछले जन्म में, बताइए कुछ हमको।
बता दो कहाँ गिरे थे बता दो।
हम्म, नदी में क्या करने के लिए नदी में गए थे आप?
नदी में। मथुर बचाने।
हाँ,
मटरू बचाने गए।
मटरू के बचाने
मटरू
मटरू को बचाने के लिए।
एक लड़का बुढ़ा था।
अच्छा, डूब रहा था वो। क्या करने आप लोग गए थे वहाँ पे नदी में, ये बताइए आप लोग।
क्या लेके गए थे वहाँ बता दो।
हम्म,
क्या लेके गए थे वहाँ पर? नदी में क्या
क्या लेके गए थे नबी में?
मूर्ति।
मूर्ति लेकर गए थे।
कौन मूर्ति?
कौन मूर्ति था, किसका मूर्ति था?
गणेश जी लक्ष्मी जो।
हम्म, कहाँ पे बैठा था मूर्ति बताएंगे?
यहाँ पे।
बताएंगे।
हाँ, कितना दूर है यहाँ से?
यहाँ पे।
थोड़ा दूर है।
अच्छा, किसके दुकान के पास है वो बताओ हमको।
अब लोग लेके चले जाएंगे।
हम्म,
आप पूछे कौन दुकान क्या बेचे तो ही बताएंगे आपको।
अच्छा, दुकान उकान भी रखे थे आप? किस चीज़ का दुकान था आपका?
चाउमीन।
हम्म,
चाउमीन अंडा।
और अंडा रोल।
चाउमीन अंडा रोल का। कौन से नदी में गए हुए थे ये बताओ हमको।
पन्नीपुर।
हाँ,
पन्नीपुर।
बंदीपुर।
बंदीपुर नदी में। कौन कौन नहा रहा था आपके साथ वहाँ पर, कौन कौन गए हुए थे, कुछ याद है?
नाम साथी नाम बता दो।
साथी का नाम बताओ अपने।
अन्नू।
हाँ,
अन्नू।
अन्नू।
अन्नू। और कौन?
शंकर।
शंकर।
उमा शंकर।
अच्छा, अन्नू और शंकर तीनों लोग साथ में नहा रहे थे।
उमा
हाँ हाँ।
क्या क्या हो रहा था तब उस समय क्या हुआ था? कौन डूब रहा था?
कौन डूब रहा था उस समय?
हाँ।
हम्म,
नहीं कौन किसको बच
हाँ हाँ ठीक है।
किसको बचाने के लिए गए थे ये बताओ।
किसको बचाने गए थे?
मतरू को।
मटरू को बचाने के लिए गए तो फिर डूब गए तुम। हाँ
आप कौन मिला था पूछिए कौन मिला था?
हम।
हाँ।
पूछिए आप कौन मिला था?
कौन मिला था?
हम।
हाँ, क्या मिला था?
क्या मिला था?
रसी।
हाँ, रस।
रसी।
लस्सी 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 लाश।
अच्छा, लाश। कितने दिन बाद मिले थे ये पता है? कितने दिन बाद?
दो
बहुत दिन के।
हाँ
दिन कि तीन दिन?
दो दिन तीन।
हम्म, दो तीन दिन दिन के बाद मिले थे।
और कहाँ चले गए थे तब उसके बाद?
हाँ, कहाँ गए थे आप भी बताओ।
बहुत दूर है।
हाँ हम्म,
बहुत दूर है।
बहुत दूर बैठ के चले गए।
बहुत दूर है।
बैठते बैठो।
अच्छा, मम्मी कौन है आपकी बताओ। मम्मी कौन है आपकी?
नहीं जानती।
हम्म, मम्मी का नाम बताओ।
ना मम्मी नाम बता दो मम, मम्मी नाम बताओ।
मम्मी का नाम बताओ।
तुम रिंकी रिंकी की हेलो
काहे ला जात है?
बताओ
मुझे बतावा।
रिंग
मम्मी नाम बता दो पहले।
बताओ।
रिंकी।
हाँ,
और कि, कि, किसके मारे वजह भाग गई हो?
मेरे
किसकी वजह से चली गई?
कहाँ गई मम्मी वो? कहाँ चली गई मम्मी आपकी? घर पे नहीं है?
नरियो।
हाँ,
मम्मी कहाँ गए?
भाग गई।
कहाँ भाग गई मम्मी? कहाँ चली कहाँ चली गई बताओ। आपकी मम्मी थी ना, तो किसकी वजह से चली गई वो?
किसकी वजह से?
क्यों चली गई?
मेरे ऋषि।
आपकी वजह से? क्यों आपकी वजह से चली गई बताओ? क्यों आप दिक्कत करते थे उनको? क्या बोलते थे आप उनको? मम्मी बोलते थे, कुछ और बोलते थे?
मम्मी।
मम्मी बोलते थे और कुछ भी बोलते थे?
और और क्या बोल रहे थे? बता दो क्या जब याद आया क्या बोल रहे थे बता।
हाँ
याद आज के बोल रहे थे? याद आने के बाद भाभी की मम्मी?
जब याद आया तो क्या बोले?
याद आया तो क्या बोल रहे थे?
भाभी।
हम्म? इनकी माँ हम सुन रहे हैं कि शायद वो नहीं है इस समय।
सब भैया न जब याद आया तो वो तो उसके भाई के फ़ोन उसके बाप से हम बताए।
हम्म। ढाई साल पर इनको ऐसा कुछ हुआ था, याद आया, ढाई साल पर।
ढाई साल पे लेकिन तीन साल पे बताया गया सबको।
वो तीन साल को बताया गया तो जब याद आया तो मारी खुशी की बहू के पापा से हम कहे कि हम इतना दिन से रो रहे थे दस साल से, भगवान माता जी हमको अनमोल खुशी दे दिया, अनमोल खुशी था ना।
हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन उसको बाप को तकलीफ़ हुआ, किसी से घर में कहा नहीं वो, किसी से नहीं कहा।
अच्छा। हम्म, हम्म।
ठीक फिर चार दिन बाद बहू के भाई के फ़ोन आया तो भी बतियाई यहीं पर।
हम्म। हम्म।
तो अगर उसका पापा कुछ कहता तो कुछ कहता उसका भाई ने तो कुछ नहीं कहा, हाल चाल पूछा बहन का, लेकिन ये भी कुछ नहीं कही अपने भाई से।
हम्म, हम्म।
चार दिन हो गया थे याद आने तो अपने भाई से कुछ नहीं कही कि ऐसा ऐसा हुआ है।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
अब ये जो है हमारा हमारा खून था ना, ये मारे खुशी के अपने सारा से बता देंगे।
हम्म, हम्म।
मैं मैं बता दिया उनसे।
अच्छा, आप बता दिए उनसे कि भाई
मैं फ़ोन से कि ऐसे ऐसे हमारे साथ हमारे भाई फिर से आ गए, माता जी फिर वापस कर दिए हमको। हमको भाई खुशी की बात है, भले ही हमारे जन्म में लड़के हैं लेकिन भाई से बढ़ के कोई नहीं हो सकता ना। तो हमको बहुत खुशी हुआ, तो हमको खुशी मारे उस बात में बता दिए हम।
खुशी के मारे बता दिए
लेकिन उसी समय के बाद फ़ोन आना जाना सब बंद हो गया उनका।
अच्छा, मतलब आप लोग तो कहीं ना कहीं आपके घर में खुशी का माहौल हो गया कि चलिए आपको लगा कि हमारा बेटा अब हमारे पोते के रूप में हमको मिल गया है।
अरे बोली सर, अरे मतलब
गया।
हाँ।
वो सबसे बड़ी बात है कि वो वही रिश्ता रख रहे हैं, सब कुछ याद है। अब उनको वही रिश्ता से हमको भैया कहने लगे तो खुशी वाली बात तो है ही भाई, जो चला जाए कोई वापस आता नहीं है ना।
हमारे हमारे भाई के मामा कहेंगे, नाम बता देंगे सबका।
अच्छा।
हाँ हमारे बाप को
मामा सबको जानते हैं,
हाँ, बुलाइए थोड़ा सा, बुलाइए बुलाइए।
नाना कहेंगे, हमारा नाना हाँ ब, ब, बताएँगे।
बुला रहे हैं
तो ये मारे खुशी के अपने सारे से बता दिए, मारे खुशी के मारे।
हम्म, हम्म।
तो मन दबा कर कुछ बोला वो भाई सारा इनका।
अच्छा।
ते बोले अम्मा बता है कुछ मन दबा कर सुन रहा था।
हम्म।
तो हमारी बेटी बोली कि खुशियाँ हम सबको मिला है, हमारा खून था ना, तो सब क्यों खुश होंगे, क्यों बताए गए।
सही, हाँ। हम्म, हम्म।
तो इनका सारा सबसे फैला दिया नात बात में,
अच्छा, हाँ।
कि ऐसे ऐसे हो गया है।
ऐसा ऐसा हो गया हमारा भाई ने उनका देवर निकल गया हैं।
अच्छा।
रिंकी का देवर लेकर गया, मतलब हमारी वाइफ का नाम रिंकी था ना, तो
हाँ, हाँ।
हाँ।
उसका देवर लेकर गया।
हाँ।
तो इसके बाद ऐसे से हो गया भाई। तो वो बोली मम्मी से कि मम्मी जाने दो, हम तो खुश हैं ना, वो लोग ना खुश हैं,
हाँ।
तो फ़ोन बंद हो गया।
कोई मतलब भाई बात है ना।
अच्छा, आपकी वाइफ बोले कि हम खुश हैं, वो लोग खुश रहे या ना
हाँ
तो हम हम बोले न, ए रिंकी जब से याद आ गया तुम आपके न मायके का फ़ोन बंद हो गया, सब दुखी हैं।
रहे। हम्म।
तो कहा मम्मी जाने दीजिए, वो सब दुखी हैं, हम खुश हैं ना।
हम्म।
तो हमारी बेटी थी रेनू, तो कहे हाँ मम्मी जाने दो, भाभी खुश है ना।
हम्म।
लेकिन उसके पापा का तबीयत ख़राब हुआ, ये लिया गए, कहा मम्मी एक हफ्ता रहेंगे, ये लिया कर गए देखने के लिए, छोड़ के चले आए।
हम्म।
<coughs> फिर एक हफ्ते से एक महीना हो गया।
हम्म।
फिर हमारी बेटी फ़ोन लगाई, भाभी आइए हमको जाना है घर।
हम्म, हम्म।
कब नहीं आएंगे, जब जा रही थी तो कहे बाबू को लिया कर जाओ, कहे बाबू को लेकर नहीं जाएंगे हम,
अच्छा।
वो समझ नहीं पाया उसमें कि मतलब क्या मनसा मतलब क्या है,
कि मतलब क्या है। अब पोती बड़ी थी,
अच्छा, ये लगता है पूरे परिवार के लोगों ने मिलकर साजिश किया है सब।
किया इसे समझ में कि पोती 8 साल की थी, उसको नहीं, उसको लेकर गई और इनको 3 साल का छोड़ कर गई।
कुछ समझ नहीं पाया सब मतलब।
पोती के ले गई, उनके बाबू को ले जाओ, नहीं बाबू को नहीं ले जाएंगे।
अच्छा, एक लड़की भी है।
नहीं लड़की बड़ी थी,
उसको साथ में बड़ी, बड़ी है, उसको ले,
कितनी बड़ी है वो?
लड़की बड़ी, वो साल भर से बड़ी थी वो, साल डेढ़ साल वो बड़ा मतलब रहा है, वो है डेढ़ दो साल।
अच्छा। अच्छा, कहने का मतलब वो सात साल उम्र होगी इस समय।
हाँ 7 साल का, हाँ तो उसको पास रखी है।
हाँ इसमें सात साल हो गए।
हाँ उसको बहुत मांगे, बहुत मांगे, नहीं दी, कहे नहीं जी पाएंगे उसके बिना।
हम मम्मी बहुत गए प्रयास के लिए मतलब।
अच्छा, तो फिर आप लोगों ने कहा कि आइए, तो वो फिर क्या कह रहे हैं?
अरे मम्मी, मम्मी बहुत, मम्मी पैर भी पड़ी,
फिर कहे हम कभी नहीं आएंगे। हाँ फिर हमारे घर में 5-6 दिन खाना नहीं बना, सब दिन रात सदमा लग गया रोते रोते कि ये क्या कर दी। फोन पर फोन ये लगाए, भाभी आइए, भाभी आइए, बच्चों का ये रोए, हम रोए। लेकिन हम सब एक दिन रात में पहुँचे, चलो रिंकी, चलो रिंकी, हम हाथ जोड़ रहे हैं, बच्चों को मुँह ताको, बच्चों की ज़िंदगी मत खराब करो।
पैर भी पड़ी।
पैर भी पड़े
अच्छा, आप पैर पड़ी अपने बहू की, आपने पैर पड़ा कि आप चलिए।
भैया। फिर हम कहे रिंकी हम तुम्हारे गोड़ गिर रहे हैं, बच्चों का मुँह ताको, दोनों बच्चों को अलग मत करो, चलो। नहीं नहीं हमको मत छुओ, जाइए यहाँ से, आपका लड़का है, शुरू से आपको खिंचाओ, आप देखिए।
आपका लड़का बाकी है।
फिर यहाँ आए, उसको पापा को फ़ोन लगाए, समझाओ बच्चों की ज़िंदगी ना ख़राब करे, बाबू का मुँह ताके। कहा कैसा बाबू, उसका बाबू नहीं है, तुम्हारा लड़का है, तुम देखो। हम कह रहे 9 महीना कोख में रखी हैं, उन हम नहीं रखे हैं, कर रखने से कोई ममता नहीं होता है, तुम्हारा लड़ बाप उसका चिल्ला चिल्ला कर, हाँ
हम्म। अच्छा अच्छा, इनके ससुर जी।
हाँ हाँ हमारे
हम्म।
रखने से कोई ममता नहीं होता, नहीं तुम्हारा बेटा है, शुरू से तुम्हारा घिंचाव है, तुम देखिए।
हम्म।
सब याद भी है।
हम्म हम्म हम्म।
हमके बेटे को पैदा करके लात मार दी, कल लात क्या मारेगी, ना वो बेटा है ना वो माँ है, बाप उसका, सब मिल के साजिश की।
अ, बहुत प्रयास किए हम लोग, बहुत मतलब अपनी तरफ पूरी तरह प्रयास किए हम लोग।
<coughs> 3 बार गए, एक बार तो, एक बार एक बार बोलेरो कर कर हम 10 आदमी के लिए आ गए, 2 बार तो हम सब गए, लेकिन बहुत समझाए, कहा कि ब्रह्मा जी का लकीर है, ब्रह्मा जी आएंगे तब भी हम ना आएंगे,
सगड़ी तहसील जीएनपुर शादी हुआ था हमारा, प्रधान जी भी थे, गए थे वहाँ। जाने के बाद यहाँ तक कि धमकी दिए चले जाओ नहीं तो बांध के मारेंगे यहाँ हमको।
बांध के मारेंगे, चलो जाओ।
आपके
यहाँ हमारे,
हाँ
ससुराल वाले।
हाँ हमारे ससुराल वाले वहाँ से नहीं निकले होते, पता नहीं कुछ भी कर सकते थे हमारे साथ, क्योंकि रात का समय भी था।
फिर तीसरी बार न, तीसरी बार हम 10 जने की गाड़ी से लिया गए, तो उसकी चाची कह रही है कि अगर दोनों अकेले फिराए होते तीसरी बार न, तो पेड़ में बांध कर मारते।
अच्छा।
अच्छा बताइए भैया, इसमें भगवान ने इतना बड़ा चमत्कार किया हमारे साथ।
हाँ।
हर बच्चा जाता है किसी का माँ का तो उस माँ ही जाने कितना दर्द होता है ना, लेकिन कोई अगर माँ फिर से वापस पाए तो उससे बड़ी खुशी नहीं होती कुछ ना। लेकिन अगर एक, एक ऐसा अगर हर जगह होने लगा और हर बहू ऐसे ही करने लगे तो क्या होगा।
हाँ भैया, घर जगह बच्चा जन्म लेता है तभी माँ घृणा नहीं करती है, हैं? बताता है कि हमारा घर है, तो माँ घृणा करती है, pyar करती है।
लेकिन इतना घिनना इसकी ये दिल्ली बहन रहती है, वो भड़काई कि देवर पालेगी तुम, हमारे साम-, सामने उस घर में नहीं जाना है।
हम्म। उनकी ही कोख से जन्म लिया ये बच्चा है और उनको ये लग रहा है कि देवर है वो।
जी जी जी। भाई याद आने लगा उसको भाई तो।
याद आने लगा वो अलग चीज़ें होती, लेकिन
हाँ हाँ
ऐसी ऐसी
देवर तो है नहीं,
देवर है हाँ।
ऐसी हाँ
उनके कोख से ही ये बच्चा पैदा
जी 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 जी।
ऐसी बहू आएगी तो नहीं कहा, हमारे थोड़ी नहीं कहेगी हैं।
हुआ है।
लेकिन हम इतना बोले कि रिंकी कह रही है कि आपको मानते हैं, हमको मानते नहीं हैं, सिर्फ आप लौकती हैं, हमारे बाप को नाना नहीं कहते, हमारे भाई के मामा नहीं कहते, कैसे लिया के मैके जाएंगे, बड़ा होते लिया कर नहीं जाते। वो तीन ही साल में अट्ठारह साल का बना दी, एकदम सयान बना दी।
और जब तक यहाँ हमारे साथ ही कोई दिक्कत नहीं, झगड़ा बवाल नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई नहीं, एकदम ठीक ठाक से आना जाना घूमना टहलना सब कोई दिक्कत नहीं थी।
इतना पड़ोसी पूछ लीजिए, यही है सार राम पड़ोसी है।
वही याद आई क्या माता ने चमत्कार किया और वही चमत्कार जब उसमें माता जी की भी कहानी इसमें है दर्शाया गया, मतलब माता जी आकर खुद दी थी तीन सौ अढ़ाई सौ मने के बीच में बोले भी थी।
और उससे पूछ
दिक्कत ना रहा, दिक्कत उनके मन में उनके नैहर वाले डाले।
नैहर वाले उसकी बहन जब तक थी खुश थी, कहती थी सबसे न
बस और उससे दिक्कत ना रहा।
यहाँ से जाने के बाद ही दिक्कत हुई।
जाने के बाद यहाँ कहे न, भर यहाँ कहे न कि नैहर वाले खुश रहे चाहे नहीं खुश रहे, मम्मी रात भर रोती थी न, हम देखें मम्मी खुश हम खुश हैं।
अच्छा।
हाँ मम्मी बीमार होती थी हम सब लेकर भागते थे न, हमको हार्ट उर्ट सब आ गया था, तब से नींद उद नहीं आता। तो कहे मम्मी रोती थी, हमको सबको तकलीफ था, चाहे कोई माने चाहे न माने, खुश थी। लेकिन वहाँ जाने के बाद उसको बहन वहन सब एकदम चढ़ा दिए। सिर्फ दो साड़ी लेकर गई थी यहाँ से, आराम सोए थे कुछ, हम सोए, हम सोए थे, हमें उठाई, हमारा पैर छुई, पोती से कही मम्मा के पैर छू लो, खुशी खुशी गई, कोई बात नहीं।
न गाना ना कब कुछ हो जो पहने
लेकिन वहाँ जाके एक महीना में इतना होकर घर वाले सब बदल दिए, इतना घिनना हो गया कि देवर को पालोगी, उसका हाँ तुम्हारा बेटा है, तुम दो हमसे मतलब नहीं है।
हम्म। अच्छा, ये बच्चा उनको मम्मी बोलता था या भाभी? हम सुन रहे भाभी बोलता था।
जब तक जब तक जब तक
जब तक जब तक याद नहीं तब तक मम्मी कह रहे थे।
मम्मी बोले।
अच्छा।
तीन साल ले पापा और मम्मी रही हूँ वो।
अच्छा, अभी ये अपने पापा को भाई बोलते हैं, उनको भाभी बोलते थे,
भैया जी जी जी
हाँ हाँ।
ऐसी बात है ना?
आपसे बताएं किसे मतलब भाभी बोलते थे ना वो मारती थी जैसे
अगर भाभी बोल दे ना तो
हम्म।
मारती
मारती थी, दूर से आँख दिखाएं
अच्छा।
और किसी बाथरूम में लेकर जब नहाने जाते थे ना
तो
हम्म।
तो मारती थी, तो ये बोलते थे मारती है मम्मी हमको, तो
मारती उरती मारती थी
अच्छा।
उसी डर की वजह से मम्मी भी कहते थे उनको।
अच्छा।
हाँ मारती थी।
मारती थी। भाभी कहते थे तो मारती थी, आँख दिखाती थी।
अभी आपसे पूछेंगे उनसे बताएंगे मम्मी कैसी थी, मारती थी क्या है सब वो बताएंगे आपको कि हमको मारती दूध नहीं दे।
तो एक दिन हमारी
अब आज के वो गए उनको दो साल से ऊपर हो गया, लेकिन उनको याद है कि हमको नहीं।
तो अभी क्या हुआ? अभी अभी आने को तैयार नहीं है वो?
हाँ, कोर्ट से मुकदमा मैंने किया था।
शादी वादी कर ली वो, छोड़ छाड़ के शादी कर ली।
शादी कर ली हमने विदाई के दावा किया था कि अकबरपुर से केस किया था हम कि भाई ना उस तरह कोर्ट द्वारा हमारे साथ आ, रहने को तैयार हो जाए। तो कोर्ट में नहीं मुकदमा हुआ, नहीं आ रहे थे, लास्ट में वहाँ पर हाजिर हुई। तो कोर्ट के सामने भी ये बोली, प्रश्न रखी कि हमारा लड़का हमारा देवर हम नहीं रहेंगे। तो कोर्ट ने भी धिक्कारा कि ऐसा खुशी की बात है।
हाँ हाँ।
तो इसके बाद वहाँ से लिखा पढ़ी हो गया, डिवोर्स हुआ वहाँ से हो गया हम हमारा उनका, वो अपना शादी कर ली कहीं।
अच्छा, और जो बड़ी वाली आपकी बेटी थी उसको लेकर उसको उसको साथ में लेकर नहीं गई?
वो लेकर चली गई, नहीं नहीं दी।
हाँ उसको बहुत मांगे बहुत मांगे उस हमारी लड़की उस
नहीं, हम लोग बहुत प्रयास किए हमारी लड़की को दे दो, नहीं दिया।
कन्या खोला रे पैंतालीस हजार के जमा करे
पचास हज़ार रुपये जमा किए पोती के नाम।
अच्छा।
दे जब नहीं हम जब पोती मांग रहे थे उसके बाप केस करने जा रहा था पोती खातिर।
हम्म।
हाँ बेटे से कोई लिख के दिया है ना बेटा बाप के पास रहेगा। कागज़ भेज ले आया था उसका बाप कि बेटी माँ के पास रहेगी बेटा अपने बाप के पास रहेगा बेटे से कोई मतलब नहीं है लिख करा।
लेकिन भैया देखिए ये सब हुआ।
एक चीज़ और हम सुने थे कि जिस दिन ये बच्चा पैदा हुआ था, आमतौर पर बच्चे रोते हैं, लेकिन ये पहले ही दिन बच्चा हंस रहा था।
जी। पहले दिन अस्पताल में नकपुर पैदा हुए थे तभी पहले ही दिन हंस रहे थे।
पहले ही दिन। हाँ पहले ही दिन से हंस रहे थे गोदी में हम ऐसे लिए हैं। अब बेटी फ़ोटो खींची तो हमारा चेहरा नहीं सिर्फ़ हाथ आया है। तो हमारी बेटी पूछी जब याद आ गया ये क्यों क्यों हंस रहे थे पहले दिन?
किसका फ़ोटो पहले मैं पूछी किसका फ़ोटो है?
भाई किसका फ़ोटो है?
ये हमारा फ़ोटो है।
हमारा फ़ोटो है। तो ये बोली क्यों हंस रहे हो? तो अपने अम्मा को देख के हंसे नहीं।
अच्छा, ये कह रहे थे।
हाँ अम्मा खातिर आए हैं ना अब पूछेंगे दस साल कौन रोया है? अम्मा रोई है दस साल। अम्मा के लिए आए हैं।
एक माँ ने आपके साथ कहीं ना कहीं अच्छा किया और एक वो माँ है जो अपने बच्चे को छोड़कर आप लोगों के बीच से चली गई।
जी जी। बस।
उस माँ को कहीं ना कहीं सोचने की बात थी।
भैया वो वो खुशियाँ हमको नहीं चाहिए था जो मिला है।
अब उनकी मम्मी का नाम यही है कि आज वो नहीं याद आ रहा था तो आज वो नहीं जाती।
बिल्कुल बिल्कुल, उन सारी चीज़ों पर हमने बातचीत भी किया। तो इनको यही अफसोस हो रहा है कि शायद अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ होता तो आज इनकी बीबी इनके बीच होती, इनके परिवार के बीच होती। और आप लोगों को क्या लग रहा है, इस तमाम सारी बातचीत हुई हमारे, हम इतना समय बिता दिए इनसे बातचीत करने में, आप लोगों को क्या लग रहा है? ये पुनर्जन्म हो सकता है या फिर कोई दैवी शक्ति हो सकती है?
रास्ता भी दिखा देता देख
आप लोग comment करके ज़रूर बताइएगा और आप लोगों को कभी ऐसा कुछ सुनने को मिला होगा तो वो भी आप लोग ज़रूर बताइएगा।
रास्ता दिखा देख लीजिए ताकि।
धन्यवाद।